आपका स्वागत करता हूँ कैसे हैं दोस्तों आप लोग उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और आज मैं दोस्तों लेके आया हूँ एक छोटा सा ट्रिक मात्र वीडियो तीन से चार मिनट का है पूरा जरूर देखिएगा मजा आने वाला है परिच्छा में आपको बहुत ही मदद करने वाला एक ट्रिक है कभी कभी पूछता है गंगा के किनारे बसे प्रमुख सहरो का नाम देता है दिकल्प में देदेगा निम्न चार दिकल्पों में से कौन सा सहर गंगा के किनारे इस्थित है ठीक है तो प्रमुख सहरो का नाम याद करने का मैंने बहुत सांदार ट्रिक तयार किया है और ट्रिक है थोड़ा सा फनी है काना बाप हवाई बेग से भागे इतना तो याद कर लेंगे ना बकसर हो जाएगा बकसर कहाँ पे है बिहार में है ठीक है और यहाँ पोदिया है तो पोद से क्या हो जाएगा पटना हो जाएगा देखो यह एक में है और यहाँ पे दो है यहाँ पे तीन है यहाँ पे एक में है और यह एक में है ठीक है तो यहां से क्या हो जाएगा पौसे पटना हो जाएगा और हर से हर से आपका क्या हो जाएगा हरी द्वार हो जाएगा ठीक है और यहां वा दिया है तो वा से वारार्सी हो जाएगा है ना मज़ेदार तो मज़ेदार है तो प्लीज लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अगर नए देखने वाले हैं तो आप क्या कर दीजिए सस्क्राइब कर दीजिए देखें यहाँ E दिया है E से क्या हो जाएगा इलाहा इलाहाबाद हो जाएगा क्या हो जाएगा इलाहाबाद हो जाएगा लेकिन आप इसको क्या करेंगे प्रियाग राज लिखेंगे ठीक है इसे इलाहाबाद वेग से क्या हो जाएगा बाबु मेरे बेगु सराय बेगु सराय भी बिहार में है ज्यादा तर नदियां गंगा नदि का प्रमुख सहर बिहार में बसा हुगा से से क्या हो जाएगा साहिव गंज ठीक है और भागे से भागे से भागलपूर ठीक है याद हो गया नहीं याद हो गा तो वीडियो को फिर से रिवर्स कर लीजिए गुर्कुल पॉइंट में तीन मिनट का वीडियो आपके परिच्छा में एक नमबर जरूर दिला देगा गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख सहरों का सांदा ट्रिक छोटा सा ट्रिक क्या है काना बाप हवाई वेग से भागे बस इतना याद करना है तो काना से हो जाएगा कानपूर और बाप से क्या हो जाएगा बकसर, पॉसे, पटना बियाद की राध्धनी है ह से हरिद्वा व से वारार्सी इ से इलाहाबाद या प्रियागराज बे से देगुसराज से से साहदगंज और भागे से भागरपूर अच्छा है दोस्तों अच्छा है आथ कमेंट बाक्स में लिख कर बताईया कि सर वाकई अच्छा है और अगर आप नए देखने वाले हैं तो चैनल को जरूर सस्क्राइब करदें लाइप करदें, शेयर करदें थाइंक यू, धन्यवाद